नमस्कार दोस्तों दोस्तों वाटसप में जब भी हमारे पास कोई न्यू मेसेज आता है और जब हम उसे पढ़ते हैं तो उस मेसेज को भेजने वाले के पास ब्लू टिक का एक आप्शन आ जाता है जिससे उसे पता चल जाता है कि आपने उसका मेसेज पढ़ लिया है लेकिन कितनी बार ऐसा होता है कि हम नहीं चाहते कि मेसेज भीजने वाले को पता चले कि हमने उसका मेसेज पढ़ लिया है लेकिन उस सेंडर का मेसेज पढ़ना भी हमारे लिए बहुत जरूरी होता है तो दोस्तों WhatsApp अब एक ऐसा फीचर लाया है जिसमें बिना चेट को उपन किये भीजने वाले के सारे मेसेज़ेस को आप पर सकते हैं जी हाँ दोस्तों WhatsApp के इस फीचर की मदद से तो दोस्तों जल्दी से सबस्क्राइब कर लीजिए मेरे यूट्यूब चिनल टेक्नोपिस्ट को और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए जिससे टेक्नोलोजी से जुड़ी हर जानकारी आपको मिलती रहे तो दोस्तों जब भी हमारे पास किसी का कोई मेसेज आता है तो उसका पहले मेसेज तो आप आसानी से बिना चेट को उपन किये पढ़ सकते हैं जिसे मान लीजिए मेरे पास ये फ्रेंट्स ग्रूप का मेसेज आया और मैं इसकी सारी चेट को पढ़ना चाहता हूँ तो आप देख सकते हैं उसका पहला मेसेज आय वेटिंग यू आसानी से पढ़ सकते हैं लेकिन अगर आप बिना उसकी चेट को ओपन किये इसके मेसेज भेजने वाले को सारे मेसेज को पढ़ना चाते हैं तो आपको उसके लिए सर्च बार न में जाना हुगा मेसेज को भेजने वाले का नाइम टाइप करना होगा जिसे मैं फ्रेंट्स ग्रूप के सारे मेसेज पढ़ना चाहता हूं तो आपको टाइप करना होगा फ्रेंट्स ग्रूप अब आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने सिर्फ फ्रेंड्स ही लिखा है और नीचे आपको उसके मेसेज दिखाई देने लगे होंगे फ्रेंड्स गूप के सारे मेसेज I am waiting you, what are you doing, how are you, I, hi दोस्तों इस तरह से आप बेना किसी की चेर्ट को open किये उसके सारे मेसेजस को पढ़ सकते हैं और उसे पता भी नहीं चलेगा कि आपने उनके मेसेजस को पढ़ा है मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी इसे पर दिल लाइक शिर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद